चलिए ध्यान दीजिए इधर। पिछले क्लास में शांत हो जाइए। पिछले क्लास में बेसिक कंसेप्ट CHEMISTRY का समाप्त हो गया था और याद कीजिए इसके शुरुआती क्लास में जो हम लोग पढ़े थे उसमें यूनिट ऑफ मास के बारे में पढ़े थे और उसमें बताया गया था कि दो तरह का यूनिट होता है, फिजिकल यूनिट और केमिकल यूनिट। फिजिकल यूनिट में ग्राम और किलोग्राम जनरली चलता है और केमिकल यूनिट में मोल और ग्राम इक्विवेलेंट चलता है। और इस सारे यूनिट को एक दूसरे में कन्वर्ट करने के लिए आपको समझाया गया था, बताया गया था और उम्मीद करते हैं इसमें आपको कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि यदि इसमें परेशानी होगी तो फिर आप चैप्टर में रुकने लगेंगे। तो ऐसे सभी लोग जो ऑनलाइन है या ऑफलाइन है, सभी आदमी यदि आप पीछे वाला लेक्चर नहीं किए हैं तो some basic concept of chemistry class twelfth का छः लेक्चर अवेलेबल है प्लेलिस्ट में SHARDA CHEMISTRY चैनल पे, यूट्यूब पे, आप वहाँ जाके चेक कर लीजिए, पूरा पढ़ के तब आइए क्लास, तो ज़्यादा बेहतर फील कीजिएगा। वैसे क्लास शुरू करते हैं, यदि आपको कहीं परेशानी हो तो बात कीजिएगा, ठीक है। अब हम लोग ट्वेल्थ का चैप्टर स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा था कल कि आपको पहला चैप्टर अभी स्टार्ट नहीं करेंगे, अभी एनसीईआरटी का दूसरा यूनिट स्टार्ट करेंगे। क्या मजबूरी है ये सब बता दिया गया था। चलिए वहाँ से शुरुआत करते हैं। लिखेंगे सभी आदमी। यूनिट टू, चैप्टर का नाम है Solution। ये नाम देखने में बड़ा छोटा लगता है, है भी, लेकिन एक्चुअल में चैप्टर का नाम छोटा है, चैप्टर कहीं से छोटा नहीं है, चैप्टर बहुत बड़ा है और चैप्टर काफ़ी ज़्यादा कंसेप्चुअल है, इसीलिए थोड़ा सचेत रहेंगे, नाम पर नहीं जाएंगे आप। सबसे पहले हम चैप्टर के नाम को ही समझते हैं। ये तो चैप्टर का नाम था, अब हम सबसे पहले Solution को डिफाइन करेंगे। तो ये हमारा पहला टॉपिक होगा इसका। लिखिए तो Solution।
हेडिंग हेडिंग डाल दिए, इसको पहले समझ लीजिए, बाद में लिखेंगे। आप याद कीजिए मिक्सचर के बारे में आप पढ़े थे इलेवेंथ में, टू या मोर देन टू कंपोनेंट्स का जो एक मिक्स, दो या दो से अधिक सब्सटेंस को जब आप मिला देते हैं किसी भी रेशियो में, इसी को हम लोग मिक्सचर कहते हैं। तो ये मिक्सचर के बारे में आपको बताया गया था कि ये दो तरह का होता है, एक होता है होमोजीनियस मिक्सचर और एक होता है हेट्रोजीनियस मिक्सचर। हम आपको एक एग्जाम्पल से समझाते हैं। पानी में यदि तुम नमक मिला दो तो वो नमक पानी में पूरी तरह से घुल जाएगा, और यदि पानी में पत्थर डाल दो या बालू डाल दो तो वो पानी में घुलेगा नहीं, वो नीचे जाके बैठ जाएगा। तो बताइए दोनों तो मिक्सचर ही है, एक पानी और नमक का और एक पानी और पत्थर का या बालू का, तो दोनों में अंतर क्या है सो बताइए। तो एक पानी में घुल गया और पानी में समान रूप से हर जगह फैल गया। यदि उस पानी में हम पानी और नमक का कंपोजिशन देखें तो थ्रू आउट द Solution वो हर जगह सेम आएगा, चाहे नीचे या ऊपर कहीं भी। मतलब यदि आप नीचे से सर्व उस, उस पानी को पिएंगे तो वो आपको नमकीन लगेगा और उतना ही नमकीन लगेगा जितना ऊपर वाला। मतलब ऐसा नहीं है कि ऊपर वाला पार्ट ज़्यादा नमकीन लगेगा या कम नमकीन लगेगा और नीचे वाला पार्ट भी के साथ यही बात। हर जगह वो एक जैसा नमकीन लगेगा क्योंकि पानी और नमक हर जगह एक तरह से समान रूप से फैला हुआ है। और यदि हम पानी और बालू वाले मिक्सचर की बात करें तो आपको ऐसा नहीं लगता है कि उसमें जो बालू का कण है वो नीचे ज़्यादा मात्रा में है और पानी का जो कण है वह ऊपर ज़्यादा मात्रा में है। तो बताइए कि इस पूरे मिक्सचर का कंपोजिशन क्या यूनिफॉर्म हो पाया, क्या ये एक जैसा हो पाया, हर जगह एक तरह का हो पाया? नहीं। तो होमोजीनियस मिक्सचर उस Solution को हम कहेंगे जिसमें कंपोनेंट्स का कंपोजिशन और प्रॉपर्टीज हर जगह यूनिफॉर्म होता है, समान होता है। और हेट्रोजीनियस मिक्सचर उसको हम कहते हैं जहां पर कंपोजिशन और प्रॉपर्टीज समान नहीं होता है, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग आ जाता है। तो ये जो Solution है ना, ये मिक्सचर ही है, लेकिन सारे मिक्सचर को हम Solution नहीं कहते हैं, सिर्फ होमोजीनियस मिक्सचर को ही क्या कहा जाता है, Solution. जैसे यदि हम चावल और गेहूं को मिला दें या।
देखिए इधर, तो पानी में यदि हम पत्थर मिला दिए तो वो हेट्रोजीनियस हो गया, और पानी में यदि नमक मिला दिए होमोजीनियस हो गया। सिर्फ होमोजीनियस मिक्सचर को ही हम Solution कहेंगे, हेट्रोजीनियस मिक्सचर को हम Solution नहीं कहेंगे। अब इस पर हम कुछ बोल रहे थे, बीच में वॉइस का प्रॉब्लम हुआ था। एक काम कीजिए, पहले इसको लिखिए फिर आगे समझ। नीचे एरो देंगे और लिखेंगे। लिखिए तो homogeneous mixture of homogeneous mixture of two or more than two substance, homogeneous mixture of two or more than two substance is called solution. Homogeneous mixture of two or more than two substance is called solution. जैसे देखिए, पानी में आप नमक मिला दीजिए, ये होमोजीनियस मिक्सचर है, तो पानी में नमक मिला के जो मिलेगा हम उसको Solution कहेंगे, क्योंकि यह होमोजीनियस मिक्सचर है। पानी में चीनी मिला के शरबत बना दीजिए, यह भी एक होमोजीनियस मिक्सचर है, इसको भी हम Solution कहेंगे। पानी में चीनी डाल दीजिए, नमक डाल दीजिए, थोड़ा नींबू का रस डाल दीजिए, ये सब पानी में घुल जाता है, यह भी होमोजीनियस मिक्सचर का निर्माण करता है, हम इसको भी Solution कहेंगे। लेकिन यदि हम पानी में बालू मिला दें, ये नीचे जाके बैठ जाएगा, ये Solution नहीं है, क्योंकि ये होमोजीनियस मिक्सचर नहीं है, ये हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। पानी में यदि हम बालू का कण मिला दें, पानी में यदि हम चीनी नहीं, पानी में यदि हम गेहूँ मिला दें या पानी में हम चावल मिला दें, तो ये भी पानी में घुलता उलता नहीं है, इसको भी हम Solution नहीं कह सकते, क्योंकि यह भी हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। होमोजीनियस मिक्सचर और हेट्रोजीनियस मिक्सचर का एक और बहुत बड़ा प्रॉपर्टी होता है कि यदि आप दो या दो से अधिक कंपोनेंट को आपस में मिला दिए हैं और यदि वो होमोजीनियस मिक्सचर का निर्माण कर लिया है, तो उसी क्षण उसी रूप में आप अलग उसको नहीं कर सकते हैं।
लेकिन हेट्रोजीनियस मिक्सचर को कर सकते हैं। जैसे पानी में यदि नमक मिला दिए, वो पानी में जाके घुल गया, तो क्या उसी रूप में आप हाथ दे दीजिएगा, निकल जाएगा क्या? नहीं निकलेगा। लेकिन पानी में यदि आप बालू मिला दीजिए, पानी में यदि आप कंकर पत्थर मिला दीजिए, तो यदि उसी रूप में हम उसको अलग करना चाहें तो उसी उसी वक्त अलग किया जा सकता है। तो यह भी एक बड़ा प्रॉपर्टीज होता है इसका। तो उम्मीद करें कि आपको Solution समझ में आ गया कि Solution क्या है। Solution एक मिक्सचर है। किस चीज़ का, कैसा मिक्सचर है? होमोजीनियस मिक्सचर है। ये किसी भी चीज़ का हो सकता है, बस शर्त यह है कि वह मिक्सचर होना कैसा चाहिए, होमोजीनियस। तो अब सबसे पहले हम होमोजीनियस वर्ड को ही डिफाइन कर लेंगे। तो स्टार लगाइए, अगला हेडिंग डालिए, होमोजीनियस मिक्सचर। नीचे एरो देंगे, डिफाइन करेंगे। दिखाऊं क्या? देखेंगे, a homogeneous mixture is a mixture in which a homogeneous mixture is a mixture in which the composition in which the composition and properties the composition and properties are components। एक मिनट रुको, उल्टा पुल्टा बोल दी, एक बार फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ। A homogeneous mixture is a mixture in which properties, sorry, in which composition and properties of components are uniform, are uniform, are uniform throughout throughout the mixture. और अब बोर्ड पर अभी हम लिखेंगे कम, चूँकि लिखने में हमको परेशानी है, तो थोड़ा बोल के हम काम चलाएंगे, ठीक है। जहाँ भी आपको दिक्कत हो, स्पेलिंग दिक्कत हो, स्पेलिंग एरर हो, सेंटेंस में कुछ प्रॉब्लम नज़र आ रही हो, तो आप ज़रूर बात करेंगे यदि कुछ परेशानी हो तो। वैसे कोशिश करेंगे ये दिक्कत आपको ना हो, हम खुद कुछ टफ वर्ड रहेगा तो हम लिख दिया करेंगे।
एक बार मिला लीजिए। यहाँ लिखाया गया है a homogeneous mixture is a mixture in which composition and properties of components are uniform throughout the mixture. Clear है ये? ये डेफिनेशन कह रहा है कि हो, कोई भी होमोजीनियस मिक्सचर एक ऐसा मिक्सचर होता है जिसमें कंपोनेंट का कंपोजिशन और प्रॉपर्टीज हर जगह एक जैसा होता है, समान होता है। कंपोजिशन का मतलब आप समझते हैं? जैसे कंपोजिशन का मतलब समझो, जैसे एक गिलास हम पानी लिए, इसमें मान लीजिए प्योर वाटर है, इसमें आप नमक डाल दीजिए। नमक जब डालिएगा ना तो उस वक्त नमक नीचे जाके बैठ जाएगा। अब आप क्या कीजिए, उसको बढ़िया से मिला दीजिए ताकि वो घुल जाए उसमें। और जब ये नमक इसमें पूरी तरह घुल जाएगा तो घुलने के बाद नमक का जो मात्रा यहाँ होगा वही मात्रा यहाँ होगा, वही मात्रा यहाँ होगा, वही मात्रा यहाँ होगा, थ्रू आउट द मिक्सचर हर जगह मात्रा नमक का एक समान होगा, एक जैसा होगा। ये हो गया होमोजीनियस मिक्सचर। चीनी मिला देंगे तो भी वही बात होगा, यूरिया मिला देंगे तो भी वही बात होगा। लेकिन इसी में जब आप पत्थर मिला दीजिएगा तो ये नीचे जाके बैठ जाएगा, ये घुलेगा नहीं, और कितनों इसको हम घोलते रहें फिर पत्थर नीचे जाके बैठ जाएगा। तो बताइए पत्थर का कंपोजिशन, पत्थर की मात्रा क्या हर जगह पूरे मिक्सचर में एक जैसा होगा? नीचे ज़्यादा होगा और ऊपर कम होगा। तो ऐसी स्थिति में हम कहेंगे कि पत्थर वाले जो Solution है, पानी में पत्थर मिला के जब हम एक मिक्सचर तैयार करते हैं तो वहाँ पर पानी और वाट, पानी और पत्थर का कंपोजिशन एक जैसा नहीं है। पानी नीचे ज़्यादा, पानी ऊपर ज़्यादा है और पत्थर नीचे ज़्यादा है। लेकिन यदि हम पानी में नमक मिला के उसको घुला दें तो वहाँ हम कह सकते हैं कि पानी और नमक की मात्रा हर जगह बिल्कुल एक जैसा है। समझ में आया कि ये कंपोजिशन का क्या मतलब है? अब प्रॉपर्टीज़ की हम बात करते हैं। अच्छा ये बताइए कि यदि नमक हर जगह एक जैसा घुला हुआ है तो हम यदि ग्लास के किसी भी पार्ट से कुछ Solution निकाल लें और उसको पिएं तो हमको नमकीन लगेगा, और बिल्कुल एक जैसा नमकीन लगेगा। ऐसा नहीं है कि ऊपर कम नमकीन लगेगा और नीचे ज़्यादा नमकीन लगेगा। इतना ही नहीं, आप एक आध साल छोड़ दो, एक आध साल छोड़ने के बाद भी आप उसको पिएंगे तो कहीं से किसी भी फ्रैक्शन को आप उठा लेंगे, मतलब किसी भी पार्ट को आप उठा के पिएंगे तो आपको लगेगा कि वो बिल्कुल एक जैसा नमकीन है, कहीं ज़्यादा कहीं कम नहीं है। लेकिन पत्थर के साथ तो ऐसा बात एक आध साल छोड़ दीजिएगा, तुरंत तो नीचे जाके बैठ जाएगा, नीचे में पत्थर ज़्यादा रहेगा और ऊपर पर पानी ज़्यादा रहेगा। क्लियर है ये? हटाऊं इसे? अब देखिए, ये Solution कई प्रकार का होता है on the basis of total number of components.
ये बाइनरी होते हैं, ये ट्राइनरी होते हैं, टेट्रानरी, पेंटानरी, हेक्सानरी, ओवरऑल मैं पॉलीनरी बोल दूं तो ज़्यादा बेहतर होगा। ये कई प्रकार का हो सकता है। जैसे आप एक Solution, एक बर्तन लीजिए, आप उसमें पानी डालिए, तो पानी लिए ये एक कंपोनेंट हुआ। इसमें यदि आप NaCl डाल दो तो NaCl पानी में जाके घुल जाएगा। तो बताइए कुल कितने तरह का पदार्थ इसमें उपस्थित है? दो तरह का, कौन कौन? वाटर और NaCl। तो इसमें दो तरह का हुआ, तो इसको हम कहेंगे binary solution, because in this solution only one solute and one solvent are present. अब इसी में यदि हम मान लीजिए कि इस पानी में हम थोड़ा नमक ले लेते हैं, थोड़ा चीनी ले लेते हैं, यानी दो तरह का चीनी इसमें घुला दिए। अब कुल कंपोनेंट कितना हो गया? तीन। इसको कहा जाएगा trinary solution. It means total number of components particle, there are many types of solution. Binary solution, solution in which one solvent and one solvent are, uh, one solute and one solvent are present. Trinary solution, solution in which one solvent and two, two solute are present. इसी प्रकार tetranary solution, solution in which one solvent and three solute are present. मान लीजिए कि हम पानी में नमक, चीनी और थोड़ा नींबू का रस भी डाल दिए। अरे नमक और चीनी सॉलिड स्टेट में है, नींबू, नींबू का रस लिक्विड स्टेट में है, है तो solute ही ना, वो पानी में जाके तो घुलेगा ही ना। तो वैसी स्थिति में कुल मिला के तीन solute पार्टिकल्स हो गया और एक solvent हो गया, तो कुल मिला के कंपोनेंट कितने हो गए? चार। इसको बोलेंगे टेट्रानरी Solution. इसी प्रकार से यदि कोई आदमी चाहे तो एक ही पानी, मतलब एक ही लिक्विड में बहुत सारी चीजों को ना घुला सकता है। तो इस हिसाब से हम कितना गिनते गिनते रहेंगे, हम ओवरऑल कह देते हैं पॉलीनरी Solution. यहाँ पर पॉलीनरी Solution का क्या मतलब होगा? एक ऐसा Solution जिसमें एक solvent हो और दो या दो से अधिक solute हो। तो हम ओवरऑल इसको मात्र दो ही भाग में बांटेंगे, एक कहेंगे बाइनरी Solution और एक कहेंगे पॉलीनरी Solution. पॉली, बाइनरी Solution किसको कहेंगे? One solute one solvent system. और पॉलीनरी Solution किसको कहेंगे? One solvent and more than one, more than one solute. More than one जैसे ही आप कहेंगे तो टू थ्री फोर सब ना आने लगता है। अब इसी में मान लीजिए टू solute वन solvent हो गया तो ट्राइनरी, तीन solute वन solvent हो गया तो टेट्रानरी। इसी तरह से आगे आप बढ़ते चले जाइए, जब जिसका, जिस पर बात होगा उस पर हम लोग काम करेंगे। लेकिन आपका जो सिलेबस है, जो बोर्ड लेवल का सिलेबस है, ये बाइनरी Solution पर है। आईआईटी मेंस और एडवांस में जाइएगा तो ये ट्राइनरी Solution तक जाता है, ट्राइनरी Solution पर भी बात करेगा, तो हम दोनों पर बात करेंगे आपके बैच में आगे, ठीक है। तो यहाँ से आप लिखेंगे Solution कितने प्रकार के हो गए? दो प्रकार के। नंबर एक लिखिए बाइनरी Solution, ऐसे करके लिखते जाइए साथ साथ। इस चैप्टर में ये ऐसे लिखें तो समझ लीजिए हम Solution लिख रहे हैं, क्योंकि इस चैप्टर में हमको लगता है कि चार पाँच सौ बार Solution हमको लिखना पड़ेगा, तो हम शॉर्टली थोड़ा चलेंगे। और दूसरा पॉलिनरी Solution. एक नंबर डिफाइन कीजिए हेडिंग डाल के। लिखिए बाइनरी Solution. लिखेंगे Solution in which solution in which one solute solution in which one solute and one solvent are present. Solution in which one solute and one solvent are present is called is called binary solution. Is called binary solution. अच्छा, इसी में हम लोग ट्राइनरी Solution को डिफाइन करेंगे तो क्या लिखेंगे? Solution in which one solvent and two different solute are present, है या ना? तो उसको लिखना नहीं है, सब बात को लिखना नहीं होता है, दिमाग में भी बहुत सारी चीज़ें सेट करनी होती है। तो अगला दूसरा नंबर डाल दीजिए पॉलिनरी Solution. लेकिन ये ध्यान रखना, इस वर्ड का यूज आगे आएगा, ट्राइनरी, टेट्रानरी, इस तरह से इसका हम यूज करेंगे आगे। एनसीईआरटी भी एक आध जगह यूज किया है ट्राइनरी का। देखेंगे solution in which solution in which one solvent solution in which one solvent and more than one solute are present and more than T H A N more than one solute are present is called is called polynary solution. अभी हम बात कर रहे हैं solute और solvent के, तो लाइटली आप ऐसे तो इसको समझते होंगे, लेकिन आप इसको डिफाइन कर लीजिए, क्योंकि कोई क्रैश कोर्स है नहीं, पूरा डिटेल कोर्स है, कुछ लोग को नहीं दिमाग में आएगा तो फिर बड़ी मुश्किल हो जाएगी। क्या आप जानते हैं solute क्या होता है?
That component of solution which present in a small amount and that component of solution which present in large amount is called solvent. तो solute वह सब्सटेंस होता है जो Solution में कम अमाउंट में रहता है और solvent वह सब्सटेंस होता है जो Solution में लार्ज अमाउंट में रहता है। जैसे यदि हम पानी और, ऐसा सुनिए, यदि हम पानी और चीनी का एक Solution बना के शरबत का निर्माण करते हैं तो शरबत का निर्माण आप कैसे करेंगे? एक बोरा आप चीनी में एक लोटा पानी डाल देंगे क्या? क्या ऐसे शरबत का निर्माण होगा? तो पानी ही वहाँ ज़्यादा रहता है, तो यहाँ पर वाटर जो हो गया ये solvent हो गया और चीनी जो हो गया वो solute हो गया। ऐसा कोई शरबत पिए हैं क्या कुछ ऐसा करके? लिखिए तो नीचे ये स्टार लगा के हेडिंग डाल दो solute लिखेंगे। That component of solution, that component of solution that component of solution which present in a small amount, that component of solution which present in a small amount, which present in a small amount is called solute, is called solute. Star लगाइए, हेडिंग डालिए solvent, solvent. खुद से नहीं लिख लोगे इसको, जहाँ पे स्मॉल लिखे हैं वहाँ पर लार्ज लिख दीजिए। That component of solution which present in large amount, that component of solution which present in large amount is called solvent. बताइए, जब कभी भी Solution का जिक्र होगा तो ये दो बात तो अपने आप ना आ जाएगा। कौन कौन? Solute और solvent, क्योंकि इस दोनों को मिलाने से ही क्या बनता है? Solution. लिख लीजिए तो इसको, हो गया।
तो ये जो था ना solute, solvent, solution, types of solution on the basis of total number of components, ये सब एक इंट्रोडक्शन था इस चैप्टर का। अब इस चैप्टर इस चैप्टर के कुछ कंसेप्चुअल चीज़ों पर हम लोग काम करेंगे। अब जो आगे का टॉपिक है वो हेडिंग पहले आप लिख लीजिए तो, unit of amount of solute, unit of amount of solute, या इसी को unit for amount of solute भी आप लिख सकते हैं। पहले ये टॉपिक है क्या, इस टॉपिक को समझना जरूरी है, तो थोड़ा आपको इंटरेस्ट आएगा इसको पढ़ने में। लिख लिए क्या आप? थोड़ा सुनिएगा। हम एक बर्तन लेते हैं, इसमें प्योर वाटर लेते हैं, ठीक है। इसमें प्योर वाटर यदि हम लिए तो इसको हम Solution नहीं कह सकते हैं। अब आप इसमें क्या कीजिए, थोड़ा सा नमक मिला दीजिए, तो थोड़ा सा नमक मिला के उसको घुला भी दीजिए, घुल जाए मान लीजिए। अब बताइए कि पहले की तुलना में ये ज़्यादा गाढ़ा होगा या कम गाढ़ा होगा? ज़्यादा गाढ़ा होगा, चलिए ठीक है। थोड़ा और नमक मिला देते हैं, अब बताइए थोड़ा और गाढ़ा हो जाएगा। हम लोग ठेठ भाषा में यूज करें तो गाढ़ा शब्द का हम बोल रहे हैं कि ये गाढ़ा हो जाएगा, गाढ़ा हो जाएगा, पतला हो जाएगा, ऐसा कुछ। थोड़ा और चीनी मिला दें तो और गाढ़ा हो जाएगा। अब हम आपसे पूछें कि कितना गाढ़ा हो गया, तो कितना गाढ़ा हो गया तो क्या कहिएगा, थोड़ा और गाढ़ा हो गया, ऐसा कहिएगा। तो ये जो वर्ड आप बोल रहे हैं कि थोड़ा और गाढ़ा हो गया, इसका एक इसका एक मैथमेटिकल वैल्यू होता है, आपको वो समझना पड़ेगा। यदि आप उसको नहीं समझ पाएंगे तो आप सामने वाले को समझा नहीं पाएंगे कि आप कितना गाढ़ा की बात कर रहे हैं। आई बात समझ में? तो यही चीज़ है ये ये आपको एक मतलब एक पैमाना होता है ना कि हमारे दिमाग, अच्छा जैसे ऐसे समझिए, एक प्रैक्टिकल बात समझिए। आपसे मैं यदि कहूँ कि देखो ऐसा है, यहाँ एक हज़ार के जी का एक सामान रखा हुआ है, इसको थोड़ा मथा पर लो, थोड़ा दूर वहाँ छोड़ दो, तो थोड़ा आसपास में जाके, तो तुम्हारे दिमाग में आएगा कि सर कहीं पागल तो नहीं हो गए, एक हज़ार के जी का सब सब्सटेंस है, वो कह रहे हैं कि हमारा माथा पर लेके पहुंचा तो हम धरती में धंसिए जाएंगे। तो हमको लगता है कि कोई कोई यदि एक्साइटमेंट में आके पागलपंथी भी करना चाहे तो नहीं करेगा, आया ना। लेकिन यदि मैं आपसे कहूँ कि देखो एक यहाँ दस के जी का सामान रखा हुआ है, इसको थोड़ा रखा हो तो वहाँ, तो यदि तुम्हारा मन नहीं भी हो तो चूंकि हम बोले हैं और थोड़ा रिस्पेक्ट हमारे लिए है तुम्हारे मन में, तो ऑब्वियसली कहोगे कहाँ ठीक है हम रख देते हैं, और रख भी दोगे। अब आप एक बात बताइए, एक हज़ार के जी वाले सब्सटेंस में आप सटना नहीं चाह रहे थे और दस के जी वाले सब्सटेंस को जाके रख आए, क्योंकि आपकी मेंटलिटी दस के जी के लिए पॉजिटिव थी और एक हज़ार के जी के लिए निगेटिव था। तो ये मेंटलिटी जो बात दिमाग में आपकी आई कि हम ये कर सकते हैं और ये नहीं, ये कहाँ से आया, ये क्यों आया? ये इसलिए आया क्योंकि आपको नॉलेज है कि पाँच के जी क्या होता है और एक हज़ार के जी क्या होता है। आपको पता है कि पाँच के जी आप उठा सकते हैं और एक हज़ार के जी आप नहीं उठा सकते। अब इसमें यदि कोई आदमी आपसे पूछे कि काहे नहीं उठा सकते हैं, तो आप कहिएगा कि वो भारी है। कोई पूछ दिया कि कितना भारी है, तो आप तुरंत कह दीजिएगा कि कितना गुना भारी है। सौ गुना भारी है, एगो दस के जी है, एगो एक हज़ार के जी है, कितना भारी है? सौ गुना भारी है। अब वही बात यहाँ करते हैं, थोड़ा चीनी डाले थोड़ा गाढ़ा हो गया, थोड़ा और चीनी डाले थोड़ा और गाढ़ा हो गया, कितना गाढ़ा हो गया? तो इसका कोई वैल्यू है आपके दिमाग में कि कितना गाढ़ा हो गया? नहीं। यही वैल्यू हमको खोजना है उस यूनिट से जो हेडिंग आप डाले हैं। क्लियर है ये चीज़? ऐसे नहीं समझे तो एक और तरीके से समझिए। मान लीजिए कि हम यहाँ पर दो लीटर पानी लेते हैं आपकी नज़र के सामने और उसमें 500 ग्राम चीनी या 342 ग्राम चीनी डाल के शरबत बनाते हैं और थोड़ा थोड़ा आप सबको पिलाते हैं, सबको। तो पीने के बाद यदि हम आपसे पूछें कि कैसा लगा, तो कहिएगा मीठा लगा। पूछेंगे कि बताओ दो दो लीटर पानी में कितना ग्राम चीनी हम मिलाए थे, तो तुम देखबे कि ये हो तीन सौ बयालीस ग्राम मिलाए थे, बोलोगे तीन सौ बयालीस ग्राम। लेकिन यदि मान लीजिए कि यही काम हम बाहर से शरबत बना के लाते और तुमको एक एक चूरू थोड़ा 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 सबको पिला देते, पूछते कि बताओ कितना में कितना हम चीनी मिलाए होंगे, तो क्या इसका जवाब आप दे सकते हैं? नहीं दे सकते। लेकिन यदि इस यूनिट की जानकारी हो तो इसका जवाब आप दे सकते हैं। अरे ग्राम तो छोड़ो, मिली मिलीग्राम तक बता देंगे कि कितना मिलीग्राम चीनी मिला हुआ होगा, और वो भी बिना चखे हुए। खाली हमको पता हो कि इसके अंदर यूनिट, इसका क्या यूनिट लिखा हुआ है, तो वो चीज़ जब तक समझ में नहीं आएगा तब तक आप ये बात नहीं समझेंगे। इसीलिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। एक और बात, यदि कभी आप कफ सिरप और टाइप का जो सिरप जो आता है ना पीने वाला, चाहे कोई भी लिक्विड मेडिसिन है जो पंद्रह एम एल दस एम एल आप लेते हैं, तो आप देखिएगा उसमें कंपोजिशन में लिखा हुआ रहता है, जैसे कोई एक एसिड का नाम, जैसे मान लो एस्कॉर्बिक एसिड लिख दिया और डॉटेड करके इधर लिखेगा zero point five percent weight by V, ऐसा कुछ लिखा हुआ रहता है, कुछ इस तरह से परसेंटेज वेट बाय we ऐसे लिखा हुआ रहेगा। कभी कभी ये परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू में भी रहता है, कभी कभी ये percentage W V by V में भी रहता है। ये सब क्या लिखा हुआ है, डॉक्टर इसका यूज कैसे करते हैं, हम उसका यूज कैसे करेंगे, हम इसका क्या समझ है, इन सब बातों को आप इसी टॉपिक के अंतर्गत समझें। तो उम्मीद करते हैं कि आपको इसका इंपॉर्टेंस समझ में आ गया होगा। तो चलिए तो शुरू करते हैं। फीडिंग हो चुका है ना?
सबसे पहले आप ये जानिए कि ये जो यूनिट होते हैं इसके दो प्रकार के होते हैं, एक होता है फिजिकल यूनिट और एक होता है केमिकल यूनिट। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे, ऐसे इसको लिखना है, सुनिए इधर, फिजिकल यूनिट केमिकल यूनिट लिख के इसके नीचे तीन गो लिखना है, इसके नीचे पांच गो लिखना है। तो आप अपने कॉपी पर कैसे एडजस्ट करेंगे उसके हिसाब से चलिए। Physical unit, chemical unit. Physical unit के अंतर्गत तीन चीज आता है। जो सबसे पहला है वो है परसेंटेज डब्ल्यू बाई वी, दूसरा है परसेंटेज वी बाई वी और तीसरा है परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू। और केमिकल यूनिट के अंतर्गत पांच चीज आता है जिसमें तीन चीज आप पढ़े हुए हैं। आपको याद दिला दूं, नॉर्मलिटी या आप नहीं पढ़े हैं शायद, या पढ़े हैं पता नहीं। नॉर्मलिटी, मोलरिटी, नॉर्मलिटी, मोलरिटी और मोल फ्रैक्शन आप पढ़े हुए हैं। दूसरा है मोलरिटी, तीसरा है मोललिटी, चौथा है मोल फ्रैक्शन और पांचवा और लास्ट है इसको पार्ट्स पर मिलियन बोलते हैं। अभी आप इसको पीपीएम लिख लीजिए, जब इसको हम डिटेल में पढ़ाएंगे तो वहाँ डिटेल नाम लिखा जाएगा। ठीक है।
देखो बाबू, एक्चुअल में यहाँ परसेंटेज डब्ल्यू बाई we का मतलब होता है परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम, ठीक है। डब्ल्यू वेट को इंडिकेट करता है और वी वॉल्यूम को इंडिकेट करता है। अब ये तो समझ ही गए होंगे, ये क्या है, परसेंटेज वॉल्यूम बाई वॉल्यूम, और ये क्या है, परसेंटेज वेट बाय वेट। और ये है नॉर्मलिटी जिसको हम लोग कैपिटल एन से इंडिकेट करते हैं। ये सब बात बात बाद में हम लिखेंगे कि किसको किस चीज़ से इंडिकेट किया जाता है, चूँकि ये भी डिटेल में नहीं आया, अभी तो पहली बार आया ही है। आप याद कीजिए जब एलेवेंथ में आपको हम some basic concept of solution पढ़ा रहे थे तो थोड़ा बहुत ये सब बात समझाए थे आपको, लेकिन वहाँ आपको बोले थे कि देखो ये ट्वेल्थ का चैप्टर है और आगे इसको डिटेल में पढ़ेंगे, अभी थोड़ा शॉर्टकट में पढ़ के निकल जाते हैं। यहाँ कोई शॉर्टकट नहीं चलेगा, यहाँ हर एक बात को काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लेन किया जाएगा और उम्मीद करते हैं आप उसको ढंग से समझेंगे, अन्यथा आपको बाद में परेशानी होगी। तो चलिए सबसे पहले फिजिकल यूनिट का नंबर एक स्टार्ट करते हैं। फिजिकल यूनिट नंबर एक, इसको बोलते हैं हम लोग परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम। इसी को इंडिकेट किया जाता है परसेंटेज डब्ल्यू बाई we से। आप एक चीज गौर कीजिए, ये यूनिट कैसा है, फिजिकल है ना, फिजिकल। तो ये जब फिजिकल यूनिट है तो यहाँ पर जब हम वेट को लेंगे तो या तो ग्राम में लेंगे या किलोग्राम में लेंगे, क्योंकि मोल और ग्राम इक्विवेलेंट किस तरह का यूनिट है, केमिकल यूनिट है, तो उसका चर्चा यहाँ आने वाला नहीं है। इसीलिए हम वेट को ग्राम में लेंगे और वॉल्यूम को लीटर या मिलीलीटर में लेंगे, जिसमें भी लेंगे वो हम आगे की बात है वो आगे की समझाएंगे। इसको आज यहीं तक रहने दें क्या, ये शुरू कर दें? शुरू करेंगे तो फिर लेट हो जाएगा आपको छुट्टी देने में, काहे कि शुरू करेंगे तो ख़त्म करके छोड़ेंगे। आज रहने देते हैं, कल यहाँ से आगे हम लोग बढ़ेंगे, ठीक है। पहले रुकिए इधर, आप लोगों को कोई परेशानी भी है इसमें तो यहाँ से कंटिन्यू रहिए, दिक्कत हमको नहीं लगता है कि होगा, और कभी दिक्कत हो तो बात कर लीजिएगा, ठीक है। और।